इस होटल का नाम वैसे तो एबरडॉन था पर ये अपने शो के लिए बदलकर इसका नाम हैंड हाउस रख देती हैं शो की जब ओपनिंग थी सुबाद रख शो को सबको दिखाया जाना था उससे पिछली रात हैंड हाउस में 15 लोग मारे जाती हैं जिनमें शो का ग्रूप और ऐसी कई सारी लोग शामिल थी और इसकी वज़ए ये बताई गई कि इनकी सेट पर गैस लिक हो गई थी कि असल वज़ए अभी तक किसी को नहीं पता बस हमें यहां चोटी से यूट्योब वीडियो भी दिखाए गी जो उस वक्त किसी तरह शोट हो गई थी हैंड हाउस की बाहर बहुत सारे लोग खड़ी थी जो अंदर चाना चाहती थी पिर हमें एक लिड़की और जोकर दिखाया गया जो कोपर की तरह भाग रही थी वो अफिले रही थी साथ ही कैमरा में रिकार्ट के जिरिए यह भी बताया जा रहा था कि यहां की बेस्वन में ज्यादा गरबढ़ है इस हरसे की कुछ साल बादर में एक लिड़की डियान और उसका ग्रूप दिखायागी जो इस मसले को सुल जाने कि उस राद किया हुआ था इस पर एक अक्युमेंटी फिल बना रही होते यहां कुछ लोगों की इंटर्वी भी दिये जाती है एक फोटाग्रूफर का इंटर्वी दिखाया गया इसमें वो बता रहा था कि मैंने खुद हैंड हाउस में जापर तस्वीरे बनाई है यहां फरिश पर लोगों का खुण पड़ा था जैसे पता नहीं उन्हें कितनी पे दर्दे से मारा दिया और वो बताता है कि बेस्वीर में जाने का जो रास्ता था मैंने उसकी तस्वीरे भी बनाई कहा जाता है कि ज़्यादा बुरे चीज़े वहां हुए वो जो का इतनी ड्राउनी लग रही थी कि मैं हिम्मत नहीं हुए कि मैं नीचे ड्राउन चेक करने और आज तक इस तरह की अजीब ज़गा मैंनी नहीं दी अब अचानक है हैन हाउस क्रूप की एक मेंवर जिसका नाम सारा होता है तो ड्यान के पास आती है इंटर्वे देनी उसका कही न था कि उस रत मैं किसी तरह बचकर भाग गए थी और तब सी आज तर शुप कर रह रही हूं अब मज़े जब ड्यान उससे सवाल करती है तो सारा उससे हेल हाउस की पुरी वीडियो देती है इस ग्रूप का जो हेड था उसका नाम एलिक्स था जिससे बीना कोई सवाल की हर कोई उसकी बात मानगा था और जो सारा है वो एलिक्स की दोस होती है जो हर जगा उसका साथ हीती है इसके लाबा एरिक्स का सबसी करीबी दोस भी था जो इस बिजनिस में उसका पार्टनर भी था एक मेकैनिक भी आ रहा हुआ था जिसे केमरा बेरा इंस्टॉल करने सेटब करने के लिए लाया गया था और जैसे होटल की अंदर आए इन्हें अंदाज़ा हो गया उसका कहना था कि यह जगा सो से भी जड़ा परफिक्टी और क्यों बाके को लग रहा था कि यह होटल अजीब यह ड्राउनस आये तो उसका कहना था कि ऐसा कुछ नहीं है जब लोग एडिट में गए और फोन पर इंडूस्रे से बात करी थी तो इन्हें अपनी पीचे से अजीब भूतिया वाजी आनी लगी सिर्फ यही नहीं जब यह सारी एलिक्स के पास वापिस आये दो कैमरा में काली पर जाय रिकॉर्ट हो जाती है जिसने काली रंगी हुटी अपने सर पे लिए रखी थी और अभी लोग होटल की सबसे ट्रॉइन जगा पर जाते हैं यहाँ पर बहुत सारा जिन भूतों को बगानी वाला और काले जादू का समान पड़ा था जैसे एक रिच्वल जादू का निशान स्टार्ट था जो जादू में काफी मशूर है इसके लावा पर इस सारी क्रॉज थी जगा जगा बार बार पर पड़ी हुई थी पर यह सब देखकर भी अलिक्स कहता है भी डरने वाली कोई बात नहीं ऐसरे से कुछ नहीं है बात भी मेकैनिक और उसके साथी भी जगा जगा कैमरास को सेट कर दिया था तक कि हर चीज़ पर नज़र रखी जा सकी पर यहाँ एक मसला था यह बेस्मेंट में कैमरा नहीं लगा सकती थी कोई लोग फैस्पे करती हैं कि शो वाले दी वहां किसी एक्टर यह एक्टरस को बिठा देंगी दाकि वह वहां नज़र रख सकी और बस इसी के साथ या भूत या चीज़ें होना शुरू हो जाती हैं जैसे कि फिर्वाजी अपने आपी कुल में और बंद होने लगती हैं कैमरा रिकॉर्डिंग में बार पर कोई परचाई गुजरती हैं इसके लावा जब मेकेनिक अपने वीडियो बना रहा था दो उसे अपने पीछे भी एक परचाई खड़ी होई देखती हैं उसने पीछे मुड़कर देखा तो उसी लगा कि ये सारा होगी क्योंकि कहा जाता है कि वो यह एक शितानी कर्ड ग्रूप को चिला रहा था और उसने इस होटल किसी खास मकसिद के लिए बनाया था जो मकसिद था कि बाइबल में थी जगा एबड़न को दीमन यनी शितान बताया गया है जो हैल जहन्नम की रास्ते का गार्ड है क्योंकि देखबाल करता है होटल का मालिक हलका फुरास्ता बेस्मेन में खुलने चाता था इसलिए उसने इस होटल का नाम भी एबड़न उस दीमन की नाम पर ही रखा था होटल की मालिकी उपए करिस सरी मेमानों को गाइब करने का इल्जाम था वह बेशाब बच्छाय करता था ना को सुनने की बाद भी एने बस यहीं कहता रहता है यह बस अफ़ाइ है अब मेकैनिक को एक जोकर नजर आया जो बेस्मेन की तरफ जा रहा था यसे देखकर उसकी हालत खराब हो गई पर जब उसने बेस्मेन की तरफ देखकर दोबारा जोकर को देखा तो अब वह मेकैनिक को एदेख रहा था यानि कि वह जिंदा था जो उसे डुराने की कोशिश रहा था मेकैनिक को रिखता है यह मेरे साधी की शरारत है सच पता केंडी के लिए जब वो बेस्मिन में आया तो अब वाँ एक नए ठीन जो कर थी जो एक जैसी पजिशन में बैठे हुए थी जो चीज़ काफी अचीब थी वो बोर डर किया ये देखकर उसकी हालक इतने खराब हो गई कि वो जल्दी से कोटकर बाहिर आगया उसे उल्टे होने लगी थी तरवाजी अपने आपी खुल रहे थे बंद हो रहे थी अब वो इस सारी बादे जाकर एलेक्स को बताता है पर उसकी तो हर बाद की तरह इस बार भी इस पे एकीन करने से साफ साफ मला कर दिया और तक वो मकैनिक को है चुटला दीता है जिससे यहां उसका यह चीरा भी सामने आता है कि एलेक्स कितना कोट गहर से उसे सिर्फ अपनी और इस कंपनी की यह बढ़ी है उसे अपने बाकी करूप की कोई परवा नहीं थी अब एक लाट इनी फिर से जोकर दिखाए दिया जो वह इंबेस्मेंट में रास्ते पर खड़ा था नीचे जाने की कोशिश कहरा था एलेक्स की दोस्ती जब उसे देखा तो अजीब तो लगा पर छूने पर वो सिर्फ स्टेजू ही था इसलिए वापिस उसे उसकी जबब परे रखाता है यदि बेस्मेंट में लेकिन अब वो सारा को बड़ी अजीब हालत में देखता है वो दिवार के पास जाकर किसी से बातिंग कह रही थी और लफजों को उल्टा बोल रही थी ये देखर एलिक्स के दोस्ट फोरण उसकी पास आपकर सारा को संभालता है इससे वो वापिस अपनी होश में आवी ये लोग देखते हैं कि जोकर को जहां इन्हों ने रखा था वो अब वहाँ पर है ही नी जोचीज काफी चुका देथी मली थी पर इसे नजरेंदास करके ही जो वापिस आ रही थी तो देखते हैं विए डायरिंग टेबल पर इनकी लिए खाना सजा हुआ है और वो जोकर इनकी ही लिए खाने पर इंतिसार कर रहा है वो सामने खड़ा था जोचीज काफी ड्रावनी थी अब इस सब की वजह सी लोग अगली दिन एलिक्स को ढूरती है पर वो इन्हें कहीं नहीं मिलता इन्होंने जब उसका कमरा चेक किया तो वहाँ एक डायरिंग मिलती है जिस पर एलिक्स ने 20 मुली रिचल की दिशान, जोगर, पुल्टी क्रॉस और नजाने क्या-क्या बनाया हुआ था कहीं सारी मंदर भी लिखे हुई थी पिर सारा एलिक्स पर टूर लेती है और रोती हुई उसे सब कुछ बताने लगी कि मुझे यहां वो टर्न लग रहा है, यह जदो बहुत अजीब है अब इनके शोकी तेन दिन रहागी थी पर मकैनिक को अजीब लग रहा था वो चाहता था कि इस शोको लोगों के सामने ना हिला जाए जाए वरना बहुत गंतोगा जिस वज़ है उसे काफी पर्यशानी हो रही थी अब रात पुजब वो सो रहा था तूज यह इस सूरा रहा है तो इसकी ड्राइन भू लड़की थी जो उसे ही धी देख रही थी जिसकी आउखे सफीड थी चेरे पर कर्ज बैयानक نिशान थी जो अब दीरी दीरे करके मेकैनिक की पास आने लगी वो बोर्डर किया अपने उबर चादर ओड़ लेता हैं इस सुमेट के साथ कि वो यहां से चली जाएगी और यह चादर मुझे बचाने पर अब जैसे उसनी थोड़ी थी चादर अटाकर देखी वो ड्रावी लड़के मेकैनिक की काफी करीब आ चुपी थी और अब चानक उस पर हमला कर दीती है जिससे कैमरा की वीडियो यही खराब होचाती है अब काफी देर सी क्योंकि मेकैनिक का अता पता नहीं था इसलिए उसका साथी कमरे में जाकर चेट करता है पर वहाँ कोई भी नहीं था यह बात अकर उसने एलिक्स को बताई और अब जब यह मेकैनिक को कॉल करने की कोशिश करती है तो आगे सीनी सोबड़ार ड्रावनी आवास सुनाई लीती है जिस वज़र सीनी परिशानी होने लगी पता नहीं मकैनिक कहा चला गया उसे ढोड़ने के लिए अभी सिदा वेस्पिन में चले जाती है मकैनिक का साथी फ्रीजल रो में जाता है इस सुमेट के साथ के मकैनिक वहाँ गया होगा पर उसने जैसी दर्वाजा खोला अंदर मकैनिक तो नहीं बनकी तीन जोकर थी जिनके जहरों करो इने की दरफता वो इने खोर रहे थी पर अभी नहीं यहां मकैनिक भी मिल ही जाता है पर काफी अजीब हनत में तुकि वो गड़न चुकाई चुपचा बैटा था चैसे किसी के कंट्रोल में हो अब ये दिकर अलिक्स ने भी कही दिया कि हमें डराने के लिए ये सब मकैनिक कह रहा हैं लेकिन बस एक चीज़ में मानता हूँ जो है जोकरों की सर टेकनिकली तोर पर ये वाती ये नहीं मुड़ सकती ये संकर मकैनिका साथी अलिक्स पर भड़ा गया कहता हैं कि मैं तंगा चुका हूँ मुझे अब यहां काम नहीं करना अब मैं जा रहा हूँ जो केकर वो यहां से बारे चल दिया जिसकी पीची पीची अलिक्स का दोस्त भी जाता हैं वो मकैनिक के साथी को एक ऐसी राज की बात बताता है जो सुनकर मकैनिकल साथी चौक भी गया और फिससे काम परने के लिए राज भी हो गया पर आखिर में इन्हों ने ये भी कहा इस सच में एलेक्स ने हमारी जिनकी पर बात किर दी इसमें अब हम कुछ भी नहीं कर सकते हैं यहां हमने नॉटिस किया कि जब से मेकैनिक बेस्मेंट से वापिस आया वो पने बिस्तर से ही नहीं उठा वो वही पड़ा रहता हैं जिसके बाद आखिर शोवनी रात आही गई यहनी कि अब सिर्फ कुछ इकंटे रहे गए थे हेल हाउस की ओपनिंग में बाहिर बूसाई ओर्डेंस की ब्री लगी थी जो इस शो का इसना बने आए थी एल्डों दे लिए एलेक्स और एक्ट्रस बाहिर आती हैं और अपने शो में इनका वेलकम करती हैं और अब हम यहाँ पर फिर से शुरुवात विली सीन में आजाती हैं जहां कुछ लोगों ने यूट्यूब की वीडियो बनाई थी यह वाँ की फुल वीडियो है एलेक्स एक्ट्रस को उस तर्वने निशान की सामने बादेता हैं और सामने एक्ट्र को जोगर बना कर बढ़ा देता हैं तकि मोह आठीज पर नज़र रख सकी और एक्ट्रस की भी देकपाए कर सकी अब साही लोग है्ल进 हाउस में आना शुरूर हो गई जिवके एक्टर जो जोपर बना हुआ था वो बेस्टमेंट से बाहर आता हुआ दिखता है जो बेगे ड़ड़ा हुआ था और यहां हिरान करने वाली बात ये कि इसके नो दिन बात उसके नाश अपने कबरे में से मिली थी सारा पर टरी हुई ओपर भाग ली थी जिसे हमने शुरुआत में में देखा था अब बेस्टमें हमने देखा कि वहाँ एक जीवसा इंसान आया है जिसका चीरा सकन खोपड़ी जैसा था और इसी से डरकर जोकर एक्टर ओपर भाग गया अब अचानक वो चुका जो आएक्टरिस को जमीन पर बांदा हुआ था उसके नीचे काफी बड़ा गड़ा बन गया जिसके अंदर एक्टरिस की जीवे चले चाती है यानि कि ये बस सच थी ये होटल की मानिक में यह हलका पोटल रास्ता बनाया हुआ था जो ये ही बना था अब हलाद खराब होती ही एक्टरिस के दोस्त यहां आई लगों की मड़द करनी लगा यहां से बारे निकलने में पर अब जब उसकी खुद की बारे आई तो सारे दर्वाजे उसके लिए बंद होगी थी यहां उसे मेकानिकल साथी में मिलना जिसे वो बिसमने जाने का कहता है ताकि वो एक्टरिस की मड़द कर सकी पर अब जब यह वहां गया हुँ तो मेकानिकल साथी भी हल्की रास्ते में बीश दिया जाता है और अब हम यहां वो दिड्रा दिने वाला सीन देखती है अच्छालेट सभी भूत आत्माई अपने आपे सिंदा को चाती है राकि वो अपने साथ और आत्माई को रिजा सकी हर जोका आत्माई फिरती हुई साभ दिखाई दे रही थी अब जब सारा और अलेक्स का दोस्त उपर एटिक में गई तो यह वाँ अचीब हलक में अलेक्स को देखती है जो खुद को फानसी पर इटखा रहा था उसका दोस्त को सारा अलेक्स को ऐसे करने सी मना भी करी थी पर तबियां और भी कई साही कालिहुट वाली आत्माएं आंगी जिनके साथ उगल लेडर भी था वो इन दोगों को ऐसे करने से मना करके उनका केमरा ही तोड़ देता हैं और टब तक एलिक्स ने खुद को फांसी से लेट पाही निया था अब आगे क्या हुआ हम एंडिंग को रहे दिखाए बगार ही वीडियो बंद होगी और प्रेजेंट हैं मुझोदा वक्त में हम सारा को देखती हैं जहांपर सारा का कहीना था कि बस यह हुआ था जिसके बाद में में दर्वाजे से निकलकर होटल से सही सलामत बाहिर आ गई और बस सब इसी आज तक में छुपी हुई थी अब इंडर्व्यू का वक्तफा लेती है यह कहकर कि बागी का इंडर्व्यू में बात भी दूंचे हो तुम मेरे कमरे में आफरें दे सकती हो कमरे का नाम है टोसी फी सारा कुछ वक्त के बड़ दियान और उसके साथिनकों मैसे शुटती है वो इने काफी कहती है कि आप लुगों को भी हल हाउस में ज़रूर जाकर देखना चाहिए कि आपके पूरण पर हेर किया असलिमी वो इने वहाँ जाने के लिए कैसे भी करके मनाना चाहती थी पर बिना सुचे समझी डियान और उसका केमरा में राजी होगी कि ये वहाँ जाकर देखकर आएंगी फ़र एवर्टन होटल येनी हेल हाउस में जाने से पहने डियान उसी होटल में जाती है जहाँ पर सारा रोकी थी और जा उसकी बागी का इंटर्व्य देना था पर इंटर्व पर लेटकर अपने जान लेए थी उसकी बाइस सारा तो फटासी निक्रे ही नहीं मैंकि वो तो वहीं गिरकर भी होश होगी थी पर जब उसे होश आया तो वो कैमरा लेकर आगे बड़ी यहां उसी काली वोट वाली पर चाही दिखी जिसकी साथ ही वहां मैकैनिक भी सामने आगया जो काफी जी बड़ताओ कर रहा था पर यहां सारा बिड़ा सोचे समझी उसकी गले सी रध दे इस सोच की साथ कि जिलो कोई तो यहां है उसकी डावा पर इस चीसी मैकैनिक को गुस्ता आगया तो अब यहां सवाल यह उड़ता है कि जो सारा बिड़ान की पास आई थी वह कौन थी तो उसका सिंबर सा जवाब था कि वह इस बोतिया होटल की तरफ से भीजी गई आत्मा थी ताकि वह बारे जाकर और लोगों को होटल की अंदर जाने का कहीं और होटल को ऐसे जड़से ज़्यदा आत्माएं मिलती रहे हैं जिससे यह यह बात भी क्लियर हो भी कि हैल हाउस में इतने सारे लोगों को बुलाने का मकसद भी यही था कि उन सब की आत्माँ को जवा करके होटल को दिये जाएं अब जब दियेन अबड़न मुटल की अंदर आई तो उसे जमीन पर खोन पड़ा हुआ दिखता हैं जिसे नजर अंदास करके जब आगी बड़ी एलिक्स का बूट इन पर नजर रखी हुए हैं जिसे यह लोग नहीं देख पातें अब जब दियेन आगी बढ़ रही थी तो उसके पास एडिटर साथी की कॉल आई जो उसे कहिने वाला था कि वापीस आजाओ और अदर ना जाओ पर दियेन ने बड़किसमती सी वो कॉल नहीं उठाई डियेन और केमरा में जब उपर गई तो इन्हें यहाँ पर कमरा टो सी मिल जाता है जिसे कुलने पर नहीं सारा बैठी हुई थी और अब उसने जेसी मुड़कर देखा उसका चीरा काफी खराब था जिसके साथ अचाने तो काने उड़वारी लोग इनकी गरोड़ बढ़ने लगी और अब वो डियेन और केमरा में इनको भी गाइप करके अपने साथ ले जाते हैं उनकी जादे केमरा एचवा पर रुख गया एक गम खामोशी शान्दी सी चागई क्योंकि अब होटल उन सब की आत्माओं को ले चुका था जो साथ उसी उसको काम चिलता रहा है लोगों की आत्माओं को खाने का इस फिल्म की कहाने यहीं पर खत्म चाती